पूर्तगाल में Vacational Training Course के अदर क्या आपля keep an admission ले सकते या नहीं ले सकते सबसे पहले जी आपको बता दूँ एक तो सोचल मीडिया पर आपको बता दूँ कि ओपन चैलेंज है पहले यह कॉमेंट पढ़ें कहीं आदी ना पदर करना बहुत जोरी हों दिए अच्छा यह बंदा मैसेज कर रहा है टिक टोक पर भी कर रहा था टिक टोक तरह नमा ठंड permit of Finland where you have told us that it cost 8,000 euros along with that you have taken 500 as consultancy fee and still no response, nothing you have take money after that you don't pick up phone and of the customers, shame, ओ पाई पहले कनना तो लावा ते रिया जिनिया मह और याने न ओ खोल ठीक है और सब तो पहला खोल के सौन वो मह क्यान की लगावाँ यह नसली होएंगा तो समझ आज़ा जाज़ा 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 अगर यह नहीं कोई नाम देता है ना कोई identity देती यह हलाल्दा तो अपनी identity शो करके मेरा वीर गाले करे करो फिर ता नो मतर साथा फिर किसे एसरा किसे कोमेंट करकर के जो रब दे अंदर किस बगार प्रूफ तो किसरा कॉमेंट करी दा है ठीक है यह तो मेरा वीर मले दे अदिनने वारे सब्बेंग में सर्काइब करढांकर नाम लिए कोया नाम दिता है ती ताकर इस ने सब्सक्राइब अवरे सब्सक्राइब करें बड़े बड़े लोग आंदेने जड़े आके सोशल मीडिया तो फिर दो साल पहले भी एक बंदा है हजारी और शबाची मां को हमने पे किया कॉमेंट कारेकर लगा रहे हैं लिगल तो फिर बाद इगला ने जिदो अगर वाला साब नाम शाम देता है कोई डंटी होएगी सामने आएं उसते बाद सर जी एक होवर मेसिज आई देखो जी आवी पड़ वो कि आपने इसको मेसिज पैसे क्यूं दी है इसकी तो कंपनी नहीं है इस पर लॉयर नहीं है जो लोग मेरे आफिस में जा चुके हैं लिसमन पे उनको पता है जो लोग मुझे फ़र्दे फर्स से फॉलो क पिने जाके उन्हारा अलाज करा हो तो कोई रोजी रोटी लब हो यह वो फ्लॉप तरी एजेंट और यह ऐसे घटिया दुकियान उसी लोग होते हैं जो लाइफ में कुछ नहीं कर सकते भाई मेरे सारी जर्नी यूट्यूब पे है ठीक है और वहां से चलता चलता है मैं कहा पब्लिकली आके मेरे से बात करें तो को प्रूफ दें फिर बात करते हैं ठीक है अच्छा यह भाई ने कॉमेंट किया था खेर ऐसे लोग आते रहते हैं लाइफ में लेकिन ऐसे लोगों को रिस्पॉंस करना जो जिस वे में यह चलते हैं उसी वे में जवाब ही देता हूं ठीक है अच्छा दूसरा जो हमने जो मैसिज हमने आया जिसको हमने इंपोर्टेंट समझा यह वीडियो बनाने का यह बाई ने मैसिज किया है यह बाई जाय रहे हैं कि आप कंट्री से पहल करना पड़ता है वहां पर और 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 स्टे हो चुके एवन वैलिड वीजा पर भी वह नहीं करा सकते तुम बस वियूज के चकुर में लोगों को ख़वार करवा दो अच्छा कि कहीं लोगों को ना कोई इन्फरमेशन नहीं होती हैं वो समय होते हैं कि स्टडी वीजा ह ये लिगल एंट्री है इसकी कंडिशन हैं लीगल एंट्री होने चाहिए आपकी आ टोरिस विजा ओर किंठरी का वैलिड टी यार्सी कार्ड या वीजा हो लेकिन लीगल होना चाहिए तो आप यहां पर आके वर्शय ट्रेनी कोर्स का डिगरी के अंदर भी ले सकते हैं तो डिगरी फसने का फाइदा नहीं होता क्योंकि यहाँ इतनी अर्णिंग है निए पांच-छे हजार यूरो साल की अर्णिंग करना अपने खर्चे भी निकालना फिर यूनिवस्टी को पे करना बंदा फाज जाता है तो उससे बेतर है कि वोकेशनल ट्रेनिक कोर्स के अंद आइक स्टैंड करवा सकते हैं अब रेन्यू कर्वा सकते हैं अब रेन्यू करवाने के लिए ग्मly कौर्स के अंदर आपने स्टाडिश की थे ऐं उसकर बड़िय स्चारी के नदर ऑपर पास जौब औफर होनी चाहिए आपका जौब कॉंट्रेक्ट होना चाहिए तो फिर आप रिणिक करवा सकते हैं, तो वोकेशनलन ट्रेनिकोर्स के अंदर जाने का फाइदा यह होता है, होटल मैनेजिमेंट का कोर्स कर लाते है, क्रुज और यह बहुत बड़ी रेंज है, जैसे होटल मैनेज। आ गया रेचोनिस्ट आ गया आ वह लेटर आगया फिसके बाद बार टेंडर आगया तो काफी जादा फिल्ड जो है न इसमें कवर हो जाती है तो ऐसी फिल्ड चेंदर आपको जॉब मिलना भी एजी हो जिता आपको एक साल वहां पर पढ़ेंगे साल के अन्दर आप बसी लैंगविज भी तो सीखेंगे ना बस तो हमने उसको explain कर दिया कि ऐसा कुछ भी नहीं है आप अगर यहां पे आते हैं legal entry illegal वाले नहीं कर सकते हैं उनके लिए कोई option नहीं यह सिर्फ उनके लिए जिन्होंने visa validity के अंदर अंदर entry की है पुर्टगाल के अंदर यह वही study base पे जा सकते हैं इसके लावा अपपस कोई program नहीं हो और कोई रास्ता नहीं है अमेद करता हूं काफी चीजे समझ आगी होंगी अपना बहुत सारा ख्यार रखे वीडियो को lecture comment लास्मिंग कर दिया करें बाकि जिदी पदड़ होई है जरा उदे बारे टाड़की ख्याले जरा उदे बारे भी comment कर दिया मिलते नेक्स वीडिवेंट है टोपिक साजी अला आपीज